ओम शांति। आज दिनांक 9 फरवरी 2023 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, इस पुरानी दुनिया में और कोई भी आस न रख। भविष्य ऊंच पद पाने के लिए सिर्फ नष्टो मोहा बनो। बाप को याद करो और पवित्र बनो। बाबा समझाते, मीठे बच्चे, इस पुरानी दुनिया में और कोई भी आस न रख। भविष्य ऊंच पद पाने के लिए सिर्फ नष्टो मोहा बनो। बाप को याद करो और पवित्र बनो। बाबा हम बच्चों को संगम युग पर नया ब्राह्मण मरजीवा जन्म देते। जन्म देते ही बाबा हम बच्चों को वरदान देते, पवित्र भव योगी भव। अर्थात एक बाप को याद करो, पवित्र बनने का पुरुषार्थ करो तो बाप समान बन जाएँगे। बाबा आते हम बच्चों को आप समान बनाने के लिए। पुरानी दुनिया रौरव नरक दुख की दुनिया तमो प्रधान दुनिया से मुक्त कराकर नई दुनिया सुख की दुनिया सतयुग स्वर्ग सतो प्रधान दुनिया में ले जाने के लिए बाबा इसके लिए पुरुषार्थ बताते। पुरानी दुनिया से, पुरानी देह से, पुरानी देह के संबंध से, सुख सुविधा के साधनों से ममत्व मिटा दो, क्योंकि अब यह दुनिया विनाश होनी है, नई दुनिया आनी है। वहाँ जाने के लिए, उस दुनिया में ऊंच पद पाने के लिए बाबा पुरुषार्थ बताते, नष्टो मोहा बनो। मोह के जो भी संबंध हैं, जो भी आसक्तियाँ हैं, उन्हें मिटाते जाओ। एक बाप से सर्व संबंधों की अनुभूति हो, एक बाप से ही सर्व प्राप्तियाँ हो, एक बाप ही सब कुछ हो, बाकी कुछ नहीं। तो बाबा कहते, याद में रहो, पवित्र बनो तो ऊंच पद पालेंगे। इसीलिए बाबा कहते, यह तुम बच्चे जानते हो, बरोबर अभी रात है, रात को दुख होता है, इसको रावण की रात कहा जाता है। रावण के आने से बाबा कहते भक्ति आरंभ होती है, विकार भी आरंभ हो जाते हैं। जो भी सुख मिलता है काक विष्ठा के समान मिलता है, अर्थात अल्पकाल का मिलता है। अभी तुम बच्चे समझते हो कि हम सदा खुशी में रहने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। बाबा समझा रहे हैं कि बच्चे भविष्य ऊंच पद पाने का पुरुषार्थ करो और कोई आस नहीं रखो। यह स्मृति में रखो कि बेहद के बाप से बेहद का वर्षा मिलता है। बाबा आकर हमें दुख की दुनिया से छुड़ाए, सुख की दुनिया में ले जाते हैं, अर्थात सुख देते हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं मैं सदा सुख देता हूं। मनुष्य कहते हैं दुख सुख देने वाला भगवान है, वह है रॉन्ग। तुम सिर्फ मेरी श्रीमत पर चलो, मैं तुमको सुख की दुनिया में ले जाने आया हूं। तो सुख की दुनिया में जाने के लिए पुरुषार्थ करो, एक बाप को याद करो, पवित्र बनो, नष्टो मोहा बनो। प्रश्न किया बाबा ने, बाप कौन सा सीधा सरल रास्ता बताते हैं? किस बात से बाप का तैलुक नहीं है? बाबा कौन सा सीधा सरल रास्ता बताते हैं? किस बात से बाबा का तैलुक नहीं है? उत्तर में बाबा समझाते, बाप बच्चों को शांति धाम सुख धाम चलने का सीधा रास्ता बताते। बच्चे सिर्फ बाप को याद करो और पवित्र रहो, बाकी तुम्हारे सामने कोई विपदा आती, दुख हुआ बीमारी आती, देवाला मारते, यह सब तुम्हारे अपने ही कर्मों का हिसाब किताब है। इसमें बाप का कोई तैल्लुक नहीं। बाप युक्तियां बताते हैं, कर्म बंधन से छूटना हर एक बच्चे का काम है। अर्थात तिरसठ जन्मों से जो हमने विकर्म किए, पाप कर्म किए, बाबा कहते उसका हिसाब किताब इस अंतिम जन्म में चुकतू करना है। तो चाहे कोई व्याधि हो, बीमारी हो, दुख हो, देवाला हो, उसके जिम्मेवार बाबा कहते मैं नहीं हूं। तुम बच्चों का ही हिसाब किताब है, तुम बच्चों को ही चुकतू करना है। पर सहज युक्ति बाबा बता देते, मुझ बाप को याद करो, पवित्र बनो। बाबा तो आते हैं हम बच्चों को सीधा सच्चा रास्ता बताने के लिए, सुख धाम और शांति धाम में चलने के लिए। तो बाबा कहते अब मुझ बाप को याद करो, पवित्र बनो, अपना जो हिसाब किताब है वह योग बल से चुकतू करो। इसीलिए बाबा कहते मैं तो तुमको शांति धाम और सुख धाम का रास्ता बताने आया हूं, उस रास्ते पर चलना तो तुम्हारा काम है। और क्या झंझट सामने आता है, झंझटों में तो सारी दुनिया है। बाप कहते हैं मैं तो सीधा साधा रास्ता बताता हूं, वह तो बहुत सहज है।
बाकी जो विपदा झंझट आते हैं, दुख आता है, बीमारी आदि होती है, देवाला मारते हैं, यह सब है तुम्हारे कर्मों का हिसाब। सो हर एक को भोगना ही है, इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। इस समय भी कोई ऐसा पाप करते हैं तो दुख भोगना पड़ता है। मैं तो तुमको रास्ता बताने आया हूं, मेरा फरमान है मुझ बाप को याद करो, क्योंकि वापस जाना है। बाकी लड़ाई झगड़े में तो सारी आयु गवाई है। अब सीधा सच्चा रास्ता बताता हूं, मुझे याद करो और पवित्र रहो। कैसे रहो यह भी युक्तियां मैं तुम्हें बताता हूं। अगला प्रश्न किया बाबा ने, कोई कोई बच्चे किस एक कारण से सर्विस लायक नहीं बनते? कोई कोई बच्चे किस एक कारण से सर्विस लायक नहीं बनते? उत्तर में बाबा समझाते, फेमिलियरिटी का नशा, फेमिलियरिटी का हल्का नशा है, माया का अंदर कीड़ा लगा है, इस कारण सर्विस लायक नहीं बन सकते। अर्थात जो बच्चे मोह के वशीभूत होते हैं, फेमिलियरिटी का नशा होता है, देह के संबंधों के जाल में फंसे हुए रहते हैं, उन बच्चों को बाबा कहते खुद मुक्त होने का पुरुषार्थ करना है, नष्टो मोहा बनना है। नष्टो मोहा जो बनते वही बाबा की सर्विस कर सकते, बाबा पर खुद को पूरा पूरा अर्पण कर सकते। पर बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी रग संबंधियों में, सुख सुविधा के साधनों में जाती है, तो वे सर्विस के लायक नहीं बन पाते, क्योंकि अंदर माया का कीड़ा लगा हुआ होता है, अर्थात पांच विकार के अंश होते हैं। इसीलिए बाबा कहते बच्चे भी फर्स्ट क्लास हैं। बाबा तो कहेंगे गृहस्थ व्यवहार में रहकर पवित्र रहकर दिखाओ इस अंतिम जन्म के लिए, तो अपने संबंधियों को, अपने पति को समझाकर वश करना पड़े, नहीं तो जवाब देना पड़े। परंतु जब नष्टो मोहा बन सके तब। कई चाहे तो एक सेकंड में नष्टो मोहा बन जाएं, नहीं तो जीवन भर भी ना हो सकें। बहुतों को छोड़ने बाद भी ममत्व नहीं मिटता, फिर रगड़ जाती रहती है तो वह अवस्था नहीं रहती। इसलिए बाबा कहते हैं, पहले नष्ट मोह हो जाओ, बाकी सिर्फ़ कर्म कूटते रहेंगे तो बाप क्या कर सकेंगे? इसके लिए रास्ता एक ही है, पवित्र ज़रूर बनना है। अगर पवित्र नहीं रहेंगे तो अपने पांव पर खड़ी हो, कोई ना कोई सर्विस में लग जाओ। यहाँ तो साफ़ दिल चाहिए, ऐसे नहीं घर छोड़कर आए फिर ब्राह्मण कुल में रहे, कोई ना कोई से फेमिलियरिटी में फंसी रहे। ऐसे भी बहुत है जिनको फेमिलियरिटी का हल्का नशा रहता है, उन्हों की अवस्था नहीं चढ़ती, सर्विस लायक नहीं बनते क्योंकि अंदर कीड़ा लगा हुआ है, माया छोड़ती नहीं है। लिखते हैं बाबा बहुत माया के तूफ़ान लगते हैं तो ज़रूर हल्का नशा आता होगा। यहाँ कमल फूल समान रहना है, मुरझाने की बात नहीं। सबको अपना अपना कर्म बंधन है तो दवाई भी अपनी अपनी है। कोई कमाई के लिए पूछते तो बाबा से राय लेनी चाहिए, बाबा राय देते हैं। कदम कदम श्रीमत पर चलना ज़रूर है, आपस में बहुत मीठा रहना है, नहीं तो बाप दादा का नाम बदनाम करेंगे। कहा भी है, सदगुरु का निंदक ठोर ना पाए। गीत सुनाया बाबा ने, लौट गया गम का जमाना, लौट गया गम का जमाना। आगे बाबा कहते, अपने हाथ में लौ नहीं उठाना चाहिए, नहीं तो सब कहेंगे ईश्वरीय कुल के भी ऐसे बच्चे हैं क्या। बाबा कहते हैं किसको दुख मत दो, सवेरे सवेरे उठ बाबा को याद करो, बाबा से मीठी मीठी रूरियान करो, मीठी मीठी बातें करो। बाबा आप कितने मीठे हो, आप हमको राजाओं का राजा, स्वर्ग का मालिक बनाते हो। हम आपकी श्रीमत पर ज़रूर चलेंगे, हम आसुरी मत पर नहीं चलेंगे। बाप को याद नहीं करते हैं तो बाबा समझ जाते हैं इसके अर्जुन पुराने आसुरी संस्कार हैं, यह क्या स्वर्ग का राज्य भाग्य करेंगे। अपनी चलन तो देखो, नहीं तो तुम जैसा तकदीरवान दुनिया भर में कोई नहीं है। बाप तो कहते हैं सगे बच्चे बनो, ऐसी चलन दिखाओ जो बाप भी खुश हो जाए। बाप को बच्चों का बहुत ख्याल रहता है कि कैसे बच्चों को दुख से छुड़ाए, ऊंचा पद प्राप्त कराए। इसीलिए बाबा समझाते हैं, दिन में भल गोरख धंधा करो, परंतु ब्रह्म मुहूर्त में उठ बाबा से मीठी मीठी बातें करनी चाहिए। बाबा आपने तो कमाल किया है, 21 जन्मों के लिए स्वर्ग की बादशाही तो आप देते हो, हम तो आप पर बलिहार जाऊं। तो बलिहार जाना है, सिर्फ कहना नहीं है। जितना समय याद में रहेंगे उसका असर सारा दिन चलेगा। बहुत बीके हैं जो सुबह को उठते नहीं है तो धारणा भी नहीं होती है। सवेरे जागने की आदत पड़ जाए फिर देखो कैसे सर्विसेबल बन जाते हैं। बाबा कहते जिसको सर्विस का शौक है वह कहां ना कहां सर्विस में लग जाते हैं। वरदान दिया बाबा ने, वरदान में बाबा कहते सेवा के क्षेत्र में स्व सेवा और सर्व की सेवा का बैलेंस रखने वाले मायाजीत भाव। सेवा के क्षेत्र में स्व सेवा और सर्व की सेवा का बैलेंस रखने वाले मायाजीत भाव, अर्थात माया पर जीत पाने का आधार बाबा सदा बताते। डबल लॉक लगाओ, सेवा का और याद का। तो याद अर्थात स्वयं के को जानना, स्वयं बाबा के साथ रहना, क्योंकि जब हम यह जान जाते हैं कि मैं एक आत्मा हूं तो सदा बाबा की याद होती है, सदा बाबा हमारा साथी होता है। बाबा निराकार आत्माओं का पिता परमात्मा है। वह हम बच्चों को सर्व शक्तियों से संपन्न बनाने आया, माया से मुक्त कराने आया, दुख की दुनिया से मुक्त कराए, सुख की दुनिया में ले जाने आया, जिसके लिए बाबा अनेक युक्तियां बताते। आज बाबा कहते स्व सेवा और सर्व की सेवा में बिजी हो जाओ तो मायाजीत बन जाएंगे। अर्थात स्वदर्शन चक्र चलाते रहो, कमी कमजोरियां मिटाते रहो, एक बाबा को साथी सहयोगी बनाकर रखो, एक बाबा की श्रीमत पर चलो, एक बाबा के सेवा के कार्य में खुद को अर्पण कर दो, तो मायाजीत स्वतः और सहज बन जाएंगे। इसीलिए बाबा कहते सर्व की सेवा के साथ साथ पहले स्व सेवा आवश्यक है। यह बैलेंस सदा स्व में और सेवा में उन्नति को प्राप्त कराता है। इसलिए सेवा के क्षेत्र में भाग दौड़ करते दोनों बातों का बैलेंस रखो तो मायाजीत बन जाएंगे। बैलेंस रखने से कमाल होती है, नहीं तो सेवा में ब्राह्मुखता के कारण कमाल के बजाय अपने व दूसरों के भाव स्वभाव की धमाल में आ जाते हैं। सेवा की भागदौड़ में माया बुद्धि की भागदौड़ करा देती है। तो स्व के प्रति अटेंशन होना, बाबा की याद होना और सर्विस में मन और बुद्धि बिजी होना, यही बाबा कहते मायाजीत बनने का आधार है। स्लोगन में बाबा कहते अपनी विशेषताओं के बीज को सर्व शक्तियों के जल से सींच कर उन्हें फलदायक बनाओ। अपनी विशेषताओं के बीज को सर्व शक्तियों के जल से सींच कर उन्हें फलदायक बनाओ। अर्थात जो विशेषता हमें हमें बाबा ने देखी, बाबा ने हमें विशेषताओं के आधार पर सिलेक्ट किया, उन विशेषताओं पर अपने मन और बुद्धि को एकाग्र कर लो, उन विशेषताओं को निखारते जाओ, अभ्यास करते जाओ, बढ़ाते जाओ, तो बाबा कहते वे विशेषताएं फलदायक बन जाएंगी। ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।